मेरे प्यारे देश्वासियों, हमारे देश में समय के सार, स्थिती, परिस्थित्यों के अनुसार अनेक परंपराय विक्सित होती हैं। यही परंपराय हमारी संस्कृति का सामर्थ बढ़ाती हैं और उसे नित्य नूतन प्राण शक्ति भी देती हैं। कुछ मैने पहले ऐसी ही एक परंपरा शुरू हुई काशी में। काशी तमिल्क संगमम के दौरान काशी और तमिल्क छेतर के बीच सद्यों से चले आ रहे एत्यासिक और सांस्कृतिक समंदों को सेलिबरेट किया गया। एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना हमारे देश को मजबूती देती है। हम जब एक दूसरे के बारे में जानते हैं, सिखते हैं तो एक्ता की ये भावना और प्रगाड होती है। यूनिटी की इसी स्पिरिट के साथ अगले महिने गुजरात के विविन हिस्सों में सवराष्ट तमिल संगमम होने जा रहा है। सवराष्ट तमिल संगमम 17 से 30 अपरिल तक चलेगा। मन की बात के कुछ रोता जरूर सोच रहे होंगे कि गुजरात के सवराष्ट का तमिल नाडू से क्या समंध है। दरबसल सदियों पहले सवराष्ट के अनेकों लोग तमिल नाडू के अलग-अलग हिस्सों में बस गए थे। ये लोग आज भी सवराष्ट्री तमिल के नाम से जाने जाते हैं। उनके खानपान, रहनसन, सामाजी के समस्कारों में आज भी कुछ-कुछ सवराष्ट्र की जलग मिल जाती हैं। मुझे इस आयोजन को लेकर तमिल नावडु से बहुत से लोगों ने सरहाना भरे पत्र लिखे हैं। मदरई में रहने वाले जये चंदरन जीन ने एक बड़ी ही भावुक बात लिखी हैं। उन्होंने कहा है कि हजार साल के बाद पहली बार किसी ने सवराष्ट्र तमिल के इन रिस्तों के बारों में सोचा है। ये भी एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना को मजबूत करती हैं। अब सभी जानते हैं कि हम बीर लासिद बौर्फुक जी की चारसो भी जैनती मना रहे हैं। बीर लासिद बॉर्फुकन ने अत्याचारी मुगल सल्तनत के हाथों से गोहाटी को आजात करवाया था आदेश इस महान युद्धा के अदम्य साहस से परिचित हो रहा है कुछ दिन पहले लासिद बॉर्फुकन के जीवन पनाधारी निबंद लेखन का एक अभ्यान चलाया गया था आपको यह जानकर आश्यर होगा कि इसके लिए करीब 45 लाख लोगों ने निबंद भेजे आपको यह जानकर भी खुशी होगी कि अब यह एक गिनीज रेकॉर्ड बन चुका है और सबसे बड़ी बात है और जो ज़्यादा प्रसंता की बात है कि वीर लासिद बॉर्फुकन पर यह जो निमन लिखे गए है उसमें करीब करीब 23 अलगलग भाषाओं में लिखा गया है और लोगों ने भेजा है इनमें असमिया भाषा के अलावा हिंदी अंगरेजी बांगला बोडो नेपाली संस्कुरूद संथाली जैसी भाषाओं में लोगों निवन भेजे है मैं इस प्रयास का हिस्सा बने सभी लोगों की रदेश से प्रसंशा करता हूं